दोस्तों, इलेक्ट्रिक जेनरेटर्स के बारे में तो आप सभी जानते होंगे, आप सभी को पता होगा, लेकिन क्या आपने कभी सुना है नैनो जेनरेटर्स के बारे में? हाथ हिलाईए और आपका फोन चार्च हो जाएगा, दोस्तों, आज मैं आपसे इस वीडियो में इन ही के बारे में बात करने वाला हूँ, नवश्कार दोस्तों, मेरा नाम है कौरव, आप लेख रहे हैं टेक्निकल गुरू जी, चले शुरू करते हैं दोस्तों, जब से हमें पता चला एलेक्टिसिटी के बारे में गया फिर मैं कहूँ दोस्तों, जब से हमने डेवलप किया पहला एलेक्टिकल अप्लाएंस, तभी से इस फील्ड में हमारे दो में अबजेक्टिव्स रहे हैं दोस्तों, सबसे पहली बात तो यह कि हम चाहते हैं कि एनर्जी को हमारे यूजबल फॉर्म में हम बेस्ट पॉसिबल एफिशेंसी के साथ में कनवर्ट कर पाएं जो कि दोस्तों, इस case में है electrical energy, फिर चाहब हो wind energy से आती हो यह पिर solar power से लेकर हम चाहते हैं कि वो, दोस्तों, हम बेस्ट possible efficiency के साथ में हमारे यूजबल फॉर्म में generate कर पाएं दोस्तों, दूसरा objective है, वो है appliances की efficiency को लेके हम चाहते हैं दोस्तों कि हम कोई भी अगर electrical या फिर electronic appliance बनाए फिर चाहिव एक बड़ी सी motor हो या फिर दोस्तों आपके phone या फिर computer में लगी वी एक छोट इसी chip वो best possible way में अपनी efficiency दिखाए कम से कम power consume करें और best possible आपका output दे जिससे हम कम से कम energy को use करते हुए हमारे जो काम है वो complete कर पाएं दोस्तों इस case में हमने बहुत ज़्यादा तरक्की करी है पहले के जो हम devices use करते थे फिर चाहिए वो आपके electrical devices हो या हो आपके electronic devices अगर आप compare करें दोस्तों उनको अभी current generation से तो वो बहुत ज़्यादा energy consume किया करते थे और आज की date में हमारे पास जो techniques available हैं वहाँ पे दोस्तों बहुत कम power input में लेते हैं और बाद में जो devices हो आपका complete काम कर पाते हैं लेकिन अभी भी हमें दोस्तों किसी ना किसी type का मतलब एक dependency चाहिए फिर चाहिए वो आपके battery की form में हो या फिर लगातार आपको plug-in देर रखना पड़े किसी device को अब stand alone किसी device को बिना किसी external power को दिये use अभी भी नहीं कर पाते हैं हाँ solar एक option है लेकिन फिर भी दोस्तों वो इतना नहीं है viable कि आप उसको मतलब जब चाहें जहां चाहें वहाँ पर use कर सकें तो इस case में जो nano generators हैं दोस्तों वो बहुत ज़्यादा कमाल करने वाले हैं और तरह तरह से आप इनको implement कर सकते हैं दिन हो या रात उनको फरक नहीं पड़ता और जैसे रहे तो दोस्तों नायो डाटोंजी जो है वो आगे progress कर रही है नायो जैनो जैने वाले दिनों में हो सकता है आप भी इने use करेंगे दोस्तों यहाँ पर concept क्या है सबसे पहले मुसके बारे में बात करते हैं देखिए मैंने आपसे दोस्तों जो पहले वीडियो बनाया थी पहले पीडियो लेटिस्टी के बारे में वहाँ आपको बताया था कि कुछ ऐसे specific materials होते हैं जहाँ पर दोस्तों अगर आपको external pressure लगा में और उसके बाद में आप इनको किसी भी flexible material टैक से दोस्तों इसको embed कर सकते हैं आप इसके लिए sheet के तरे इनको print कर सकते हैं फिर चाहे आप इनको अपनी t-shirts के अंदर लगा ले आप जब पहन के इनको बैठे जब चल रहे हैं चल क्या रहे हैं अगर आप हलका सा अपना हा मैं आपसे बात कर रहा हूं millions and millions of nanowires की बहुत सारे तरह तरह के clusters की जो की complete आपकी clothing में है तो यहां पर दोस्तों आप at least इतनी energy को convert कर लेंगे कि आपका phone, आपका iPod या फिर आपका कोई भी music player, आपके headphones वगरे को आप दोस्तों वहाँ पर पावर दे पाएं और यह न आपड़ों में ये जगह जगह तरह तरह की scenarios में काम में आ सकते हैं, for example दोस्तों डॉक्टर किसी patient की body में कोई medical device को implant करता है, अब definitely उसको कोई नो कोई power source चाहिए, चाहिए कोई battery होगी, चाहिए wireless power होगर है, कुछ भी है, तो यहां पे उसका दोस्तों एक तो lifetime है, कि एक limit के बाद में उसको replacement चाहिए, दुबारा operation होगा, चाहिए तो वो device change हो, चाहिए तो वो cell change हो, लेकिन ऐसे में अगर हमने दूस्तों use किया nanogenetors को, तो पहली बात तो ये कि आपकी body में कोई भी toxic element नहीं क्या कि वो जो piezoelectric material से वो non-toxic है, दूसरी बात दूस्तों यहां पे ये क आपका जो दिल रख रहा है, आपके जो फेफड़े फैल रहे हैं बार-बार, उनका दूस्तों movement जो है वो इतना होगा sufficient कि वो इतनी energy generate कर सकें कि वो उस implant को बदले में power कर सकें, मतलब आपकी body के energy से वो device यहां पे power देगा, आपको जो बाद में आपकी body को ही ठीक रखने मे इसे में भी आप उस rhythmic motion से इतनी energy को generate कर लेंगे कि आप अपने किसी personal handheld device को power कर पाएं, फिर दोस्तों या फिर अगर आप से बात कर तो मादी चलते फिरते की, या फिर आप अगर फोन को पकड़ रहे हैं, हिला भी रहे हैं, अगर आपने फोन को पकड़ा भी, अगर फोन की body पे, आप एक बड़े scale का example लेके देखिए, आप अगर अपनी windows पे वो material लगाते हैं, तो जो wind pressure है, वो भी दोस्तों enough होगा कि वो आपके लिए कुछ energy generate कर सके, तो चाहे हम बात करते हैं, glass के उपर उसको coat करने के चाहे हम बात करते हैं, किसी और बड़े scale के, मतलब बड़े अगर आपको विडियो पसंद आया होगा, अगर आपको विडिस अवाला सुझा हो, तो आप मेंचे comment करना मत बूलिएगा, अगर दोस्तों आप इस वीडियो पी तो like और share नहीं किया है, तो like भी कर दीजिए और share भी कर दीजिए और channel को subscribe करना मत बूलिएगा, फिलहाल के इतना ही दोस्तों, देखने लिए अपर बहुत बहुत धन्यवाद, जैहंत, वन्दे मातरम